Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड इस सीरीज़ में मैं आपको करा रहा हूं सारे के सारे एक्ट्स जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बनाए थे जब इंडिया गुलाम था अंग्रेज़ों का। तो इसके अंदर हम सारे के सारे एक्ट्स देखेंगे since the inception to the end, कितने एक्ट्स आए, क्या क्या उनमें प्रावधान थे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे ना केवल मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का, तो आपको इसमें से हिस्ट्री में भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, हिस्ट्री वाले पार्ट में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको ये पॉलिटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पॉलिटी के अंदर हम जब कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट्स पढ़ते हैं, किस तरह से हमारा संविधान लिखा गया, किस तरह से हमारे संविधान ने अलग अलग चीज़ों को समझा, अलग अलग चीज़ों को देखा, तो उस, उसके अंदर भी ब्रिटिशर्स की जो एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्रिटिशर्स ने क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स इंडिया में लाए शुरू से लेकर एंड तक। तो ये बहुत अच्छी और इन्फॉर्मेटिव सीरीज़ है आपके प्रीलिम एग्जाम के लिए, और प्लस आपको मेन्स में भी हेल्प करेगी और चीज़ों को अंडरस्टैंड करने में भी हेल्प करेगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के आर्टिकुलेट चैनल की हैं वो मिलती रहें। साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा Unacademy प्लस के बारे में, जिसके अंदर आप एक ही सब्सक्रिप्शन से बहुत सारे courses की वीडियोस, लेक्चर्स जो हैं वो देख सकते हो और आप अपनी तैयारी घर बैठे-बैठे कर सकते हो। इसके अंदर हमारे पास कई सारे प्लान्स हैं, वन मंथ का प्लान है, थ्री मंथ्स का प्लान है, सिक्स मंथ्स का प्लान है, एक साल का और दो साल के भी प्लान्स हैं। सबसे ज़्यादा फायदा आपको दो साल के प्लान में होता है क्योंकि इसके अंदर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक ऑफ मिल जाता है एंड आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो आपका टोटल अमाउंट दो साल का बनता है फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, जो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग से बहुत ज़्यादा कम है एंड आपको काफ़ी अच्छे वीडियोस इसमें देखने को मिलते हैं। प्लस इसके बहुत सारे और भी फायदे हैं जो हम लेक्चर के एंड में डिस्कस करेंगे। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। आज हम करने वाले हैं Government of India Act 1858। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है क्योंकि हम जो पिछले कुछ दिनों से एक्ट्स कर रहे थे वो आपके या तो सोशल रिफॉर्म्स की तरह से काम कर रहे थे या फिर वो ऐसे एक्ट्स थे जो कि एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंसी के लिए काम कर रहे थे। सो या तो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कुछ किया जा रहा था या सोसाइटी के लिए। अब जो है वापस से कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ आ गए हैं, तो ये अभी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म है, तो अगेन ये आपके पॉलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है एंड अगेन Modern History में भी आपसे यहाँ से सवाल आ सकता है।
तो देखिए Government of India Act 1858 कब आया? 57 के रिवोल्ट के बाद आया। 57 के अंदर क्रांति हो गई, गदर हो गया, जिसके कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट को बहुत बड़ा झटका लगा, जोल्ट लगा। So revolt of 1857 served as a jolt to the British government. There was a widespread resentment against the company in Britain as the policies of the company were blamed for the revolt. और ब्रिटेन के अंदर क्या चेंज आया कि जो गवर्नमेंट थी ब्रिटेन की, वो ब्लेम किसके ऊपर शिफ्ट करी है सारा का सारा? ईस्ट इंडिया कंपनी पे। वो कहते हैं कंपनी ने ऐसे काम किए जिसके कारण इंडियंस नाराज हो गए और रिवोल्ट हो गया। सो सारा का सारा जो प्रॉब्लम है वो कंपनी का है। तो इसका क्या सोल्यूशन है कि जो क्राउन है यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो डायरेक्टली टेक ओवर कर ले इंडियन टेरिटरीज को, इंडिया को। तो ये सोल्यूशन उन्होंने निकाला। So Queen Victoria who was a monarch of Britain, यानी कि मोनार्क का मतलब होता है किंग या क्वीन, तो मोनार्क थी ब्रिटेन की, as became the sovereign of the British territories in India with the title Empress of India as a result of the act. तो इस एक्ट ने क्या किया कि जो क्वीन विक्टोरिया है अब से वो इंडिया की भी रानी है, Queen Victoria Empress of India बन गई। ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसे पूरी तरह से अबॉलिश कर दिया गया, लिक्विडेट कर दिया, मतलब कि खत्म कर दिया, अबॉलिश कर दिया। Indian territories of Britain were to be governed in the name of British Queen. तो जो भी टेरिटरीज इंडिया के अंदर हैं उसको अब ब्रिटिश क्वीन के नाम पे गवर्न किया जाएगा। सारे एक्ट्स वगैरह जो हैं अब वो बेसिकली सॉवरन हो गए तो उनके साइन से चलेंगे। The court of directors and board of control, ये दोनों को भी बंद कर दिया गया। तो हमने देखा था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को पहले वाली क्लासेस के अंदर। तो जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे आपके, ये कंपनी अफेयर्स के लिए होते थे, हमने याद भी किया था सी से कंपनी, सी से कोर्ट, और बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो था वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता था ईस्ट इंडिया कंपनी में। अब इन दोनों ही प्लेसेस को, दोनों ही बॉडीज को खत्म कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया। नेक्स्ट आता है the power of the company's court of directors were vested in the secretary of state of India. तो काम कौन करेगा अब इसका? तो जो कंपनी का काम होता था अब वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट करेगा, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बेसिकली एक ब्यूरोक्रेटिक पोस्ट हो गई और ये इंडिया के लिए एक स्पेशल पर्सन लगाया जाएगा। ये काम करेगा ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से, जो मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग काम करा करते थे, जो कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स काम किया करते थे, वो ही काम करेगा, लेकिन इसकी पोजीशन कहाँ होगी? इंग्लैंड में ही होगी। The secretary of state of India was to be a British MP, यानी कि ब्रिटिश का एक एमपी होगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होगा, ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट है उसका सदस्य होगा, and a member of prime minister's cabinet. और कैबिनेट कैबिनेट के अंदर जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं आज की डेट में, तो उस तरीके से जो ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर है उसके कैबिनेट से ही एक पर्सन होगा, और इसको असिस्ट करने के लिए पंद्रह मेंबर्स भी होंगे। So he will be assisted by a council of fifteen members. तो आप देख सकते हो अब यहाँ पे ये जो पोस्ट है secretary of state of India, ये बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट बन गई। तो एक किस्म से आप लगाओ कि एम्बेसडर वाली पोस्ट बन गई या फॉरेन मिनिस्टर की तरह की पोस्ट बन गई, क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ पे एमपी इन्वॉल्व है और वो एमपी क्या है, प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट का है, इसका मतलब वो मिनिस्टीरियल रैंक पे है। He was also the channel of communication between British government in Britain and Indian administration. तो ये लिंक की तरह काम करता था ब्रिटिश गवर्नमेंट और इंडियन इंडिया की जो एडमिनिस्ट्रेशन है। तो बीच में कौन आएगा? बीच में आएगा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट।
तो बहुत इंपॉर्टेंट लिंक बन गया, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट बन गई है। He also had the power to send secret dispatches to India without consulting his council. Again ये जो काउंसिल थी ये एक तरह से एडवाइजरी बॉडी थी, तो बहुत ज़्यादा पावर्स इसके पास नहीं थी एंड इसके पास ये पावर थी कि इनको स्किप कर सके। तो यहाँ पे ये डिस्पैचेस का मतलब कोई भी फाइल भेजना या कोई भी इंस्ट्रक्शंस पास ऑन करना, कोई भी डायरेक्शंस या ऑर्डर्स भेजना इंडिया में इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन को विदाउट कंसल्टिंग द काउंसिल, यानी कि काउंसिल की बिना इजाज़त के या काउंसिल से बिना पूछे भी डायरेक्टली इंडिया में कोई काम करा सकता था। तो it was a very powerful post created by the act of government of India act 1858। Via the Secretary of State, British Parliament could ask questions regarding Indian affairs. और इसके थ्रू क्या होता था कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वो सवाल भी कर सकता था इंडिया के अफेयर्स के लिए। तो अब ब्रिटिश का जो पार्लियामेंट हो गया, अब यहाँ पे सपोज करो जैसे हमारे लोकसभा और राज्यसभा का आ, वो चल रहा होता है, सेशन चल रहा होता है, तो यहाँ पे कोई सेशन चल रहा है। अब इस सेशन में आपने इंडिया के रिगार्डिंग कोई सवाल पूछना है कि इंडिया में कुछ गलत हो रहा है या इंडिया को वॉर में लेना है कि नहीं, या कुछ भी और चर्चा हो रही है इंडिया से रिलेटेड, तो उसका जवाब कौन देगा? Secretary of state. तो पार्लियामेंट के अंदर रिप्रेजेंटेटिव इंडिया का हो गया एक किस्म से सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। तो कोई भी क्वेश्चन अगर आपने पूछना है इंडिया के अफेयर्स से रिलेटेड सरकार से, तो उसका जवाब कौन देगा? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट देगा। The representative of the British government in India was governor general. और ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडिया में कौन रिप्रेजेंट करेगा? तो ब्रिटिश गवर्नमेंट का ये रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, ये तो लिंक है, he is the link. Representative कौन है इंडिया में? वो हो गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और इसको अब वाइसरॉय भी कहा जाने लगा। Both the same person to avoid conflict, और ये दोनों सेम ही पर्सन होंगे, गवर्नर जनरल भी और वाइसरॉय भी। तो बेसिकली वाइसरॉय स्पेशली नाम यूज किया जाता था फॉर प्रिंसली स्टेट्स। तो जब प्रिंसेस के साथ डील कर रहे हो तो वाइसरॉय नाम लिखा करते थे, और जब आप नॉर्मल ब्रिटिश इंडिया के अंदर जो आपकी खुद की टेरिटरीज होगी तो उसके सामने जब आप डील कर रहे हो तो आप गवर्नर जनरल लिखते थे। तो क्योंकि गवर्नर जनरल का तो पुराना प्रावधान चला ही आ रहा था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरीज हो चुकी थी, बहुत सारी ज़मीनें उनकी हो चुकी थी, तो वहाँ पे गवर्नर जनरल लिखा ही जा रहा है। तो जो आपकी टेरिटरीज है वहाँ पे आप नेम सेम रख रहे हो गवर्नर जनरल, लेकिन जब आप बहुत सारे राजाओं के बीच में बैठे हो, राजाओं के साथ मीटिंग कर रहे हो या राजाओं पे आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट कंट्रोल है, तो उस टाइम पे आप अपना नाम, अपने डेजिग्नेशन वाइसरॉय लिखते थे। तो ये हो गया। तो पर्सन सेम है, डेजिग्नेशन दो है। इसका एग्जाम्पल आप ऐसे ले सकते हो कि जैसे जो डिस्ट्रिक्ट जज होता है किसी ज़िले के अंदर, जैसे आप भी जिस ज़िले में रहते हैं तो वहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट जज हैं, जब तो वो सिविल केसेस सुन रहे हैं तो वो अपने साइन करने के बाद नीचे डेजिग्नेशन में डिस्ट्रिक्ट जज लिखते हैं, और जब वो क्रिमिनल केसेस सुन रहे हैं तो साइन करने के बाद वो अपना डेजिग्नेशन सेशन जज लिखते हैं। पर्सन एक ही है, काम एक ही हो रहा है, फैसला देना, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपका जो डेजिग्नेशन है वो चेंज हो गया। तो अब इसी तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा था कि जब तो आपका जो ये रिप्रेजेंटेटिव है ब्रिटिशर्स का, ये अपनी ब्रिटिश इंडिया के अंदर है, तो उस टाइम पे वो गवर्नर जनरल लिखेगा। जब वो प्रिंसेस के साथ बात कर रहा है, किंग्स के साथ बात कर रहा है, उस टाइम पे वो अपने आप को वॉइसरॉय लिखेगा साइन करने के बाद।
तो सिर्फ आपका डेजिग्नेशन एक डिफरेंट आपको डेजिग्नेशन भी दे दिया और सेम पर्सन होते थे ताकि दोनों के इंटरेस्ट में कोई कॉन्फ्लिक्शन ना हो। वॉइसरॉय और जो गवर्नर है किसी भी स्टेट का, किसी भी प्रेसिडेंसी का, उसको क्राउन अपॉइंट करेगा, यानी कि अंग्रेज सरकार अपॉइंट करेगी, क्वीन जो है वो अपॉइंट करेंगी। Viceroy was to be assisted by an executive council. Viceroy की असिस्टेंस के लिए एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई जाएगी और इस एक्ट से इंडिया जो था वो डायरेक्ट कॉलोनी बन गया ब्रिटिशर्स की। तो आपको पता है कि ब्रिटिशर्स दो तरह से काम करते थे, एक तो डायरेक्ट कॉलोनी और एक इनडायरेक्ट कॉलोनी। इनडायरेक्ट कॉलोनी में तो आप कह सकते हो कि जैसे चाइना भी बड़े सारे देशों की बात गुलाम था, क्योंकि कटिंग ऑफ चाइनीज मेलन हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि बहुत सारे लोगों ने इनडायरेक्टली चाइना को कंट्रोल किया हुआ था, लेकिन पूरी तरह कंट्रोल नहीं किया हुआ था, क्योंकि पूरी तरह कंट्रोल अगर आप किसी कंट्री को करते हो, पूरी तरह से कॉलोनी बनाते हो, तो कहीं ना कहीं आपकी जिम्मेवारी भी बन जाती है, जैसे कि उसको मेंटेन करना, उसके अंदर किसी ना किसी तरह के सोशल और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स लगाना, फिर वहाँ पे कंट्रोल वगैरह के लिए पुलिस, जेल्स, कोर्ट्स, इस तरह की चीज़ों को इस्टेब्लिश करना। तो ऑल्दो आप वहाँ से फेवर्स भी बहुत उठाते हो, लेकिन एक जिम्मेवारी वाला काम हो जाता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं ऐड हो जाती है। तो बहुत सारे कंट्रीज क्या करते थे कि इनडायरेक्टली जो तो नया एरिया है या जो बहुत वेल्दी एरिया उसको तो डायरेक्ट कॉलोनी बना लेते थे, बाकियों को इनडायरेक्ट कॉलोनी बनाते थे। तो इंडिया जो था अब यहाँ से डायरेक्ट कॉलोनी बन गया था ब्रिटिशर्स की। The act abolish the dual government of Pitt's India Act. तो पिट्स इंडिया एक्ट के अंदर जो डुअल गवर्नमेंट बनी थी, जो हमने देखा था अभी भी, board of control political matters के लिए और court of directors commercial matters के लिए, उसको अबॉलिश कर दिया गया। The act also ended the doctrine of lapse. तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो था, जिससे कि बहुत सारी टेरिटरीज इंडिया की एनेक्स की गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, ब्रिटिश कॉलोनीज बना ली गई थी, उसको भी यहाँ पे एंड कर दिया गया था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में क्या होता था कि अगर आपके कोई उत्तराधिकारी नहीं है तो आपकी जो टेरिटरी है वो ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट ब्रिटिशर्स के अंडर अधीन आ जाएगी। आपका जो अडॉप्टेड चाइल्ड है बेसिकली उसको हायर नहीं माना जाता था, उत्तराधिकारी नहीं माना जाता था। उसके बाद the Indian Civil Services ICS was instituted for the administration of the country and there was provision for Indians also to be admitted to the service. तो इंडियन सिविल सर्विसेज का पहली बार गठन हुआ और इंडियन सिविल सर्विसेज में भारतीय लोग भी पेपर दे सकते हैं। ऑल्दो वो बात अलग है कि इसके अंदर बहुत सारी कंडीशंस ऐसी लगा दी गई थी, जैसे कि एज बहुत छोटी रखी गई थी, पेपर सिर्फ इंग्लैंड में होगा और सिलेबस उस तरह का होगा जिससे कि इंडियंस जो थे वो ज़्यादातर इसमें दे ही नहीं पाते थे। It was decided that remaining Indian princes and chiefs more than 516 number would have their independent status provided they accept British suzerainty. तो अगेन जो बाकी के जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, जैसे हम कहते भी हैं अंग्रेज़ों ने जब भारत को छोड़ा तो बहुत सारे छोटे छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे जो कि आज की डेट में एक डिस्ट्रिक्ट से भी कई जगह छोटे हैं। तो उस तरह के जितने भी स्टेट्स हैं उन सबके साथ डील हो गई कि आपको ब्रिटिश सुपीरियॉरिटी, ब्रिटिश अधीनता को मानना पड़ेगा, सुजरैनिटी को मानना पड़ेगा और उसके बाद जो आप अपना ऑटोनॉमस तरीके से काम चला सकते हो, मतलब उस एरिया के अंदर। तो सपोज करो ये इंडिया है, मैं यहाँ का राजा हूँ, तो मैं इस एरिया के अंदर अपनी मर्जी के लॉज बना सकता हूँ, अपनी मर्जी से जो भी करना है मैं कर सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन मेरे को मानना पड़ेगा कि ब्रिटिशर्स ओवरलॉर्ड हैं, ब्रिटिशर्स मेरे माई बाप हैं, ब्रिटिशर्स का मैं गुलाम हूँ। ये चीज़ आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। एंड ऑफ कोर्स जो पॉलिटिकल फ्रीडम वगैरह है वो तो आपकी जाएगी जाएगी, फॉरेन रिलेशंस की फ्रीडम आपकी चली जाएगी और बहुत सारी चीज़ों में और आपको Government of India की बातें माननी पड़ेंगी। The first secretary of state for India was Lord Stanley. अब ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं चीज़ें कि कौन पर्सन कौन था, क्योंकि ये फैक्ट बेस्ड चीज़ें हैं, तो ये फैक्ट जो है आपको प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं। तो फर्स्ट आपका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो गया लॉर्ड स्टैनली, उसके बाद हो गया prime minister Benjamin Disraeli was opposed to the crown directly ruling India, but his fellow MPs did not agree with his views and the bill passed the House of Commons easily. तो उस टाइम पे जो हमारे प्रेसिडेंट थे, यानी कि ब्रिटेन के प्रेसिडेंट थे, वो थे बेंजामिन डिजरायली, और वो चाहते थे कि ऐसा एक्ट नहीं पास होना चाहिए जिससे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट डायरेक्टली एडमिनिस्टर करे इंडिया को, ये हमारे हित में नहीं है। लेकिन बाकी के एमपीज जो थे कहीं ना कहीं वो चाहते थे कि ऐसा होना चाहिए और इसीलिए जो बिल था वो आराम से पास हो गया था पार्लियामेंट में। तो कहीं ना कहीं आप ये देख रहे हो कि पार्लियामेंट में जो मत है वो देखी गई थी, मेजॉरिटी देखी गई थी। ऐसे ही कोई ऑटोक्रेटिक वे में कोई सीधा घोषणा करके प्रोक्लेमेशन दे के यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने इंडिया को अपने अधीन नहीं किया था। उसके बाद lastly the first governor general and viceroy of India was Lord Canning. Again ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहला व्यक्ति कौन था जिसने गवर्नर जनरल और वाइसरॉय दोनों की ही उपाधि संभाली, पोस्ट संभाली, तो वो आ जाते हैं आपके Lord Canning. So Lord Canning was the first person जिन्होंने दोनों के दोनों पोस्ट को होल्ड किया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी एंड वाइसरॉय ऑफ इंडिया भी। अदरवाइज गवर्नर जनरल फर्स्ट कौन थे? बंगाल के टाइम थे वॉरेन हेस्टिंग्स, और इंडिया के कौन थे? वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक, जिन्होंने हमें सती प्रथा वाला हमने देखा था, और ये जो सबसे पहला रेगुलेटिंग एक्ट आया था 1773 वाला, उसमें थे। तो इस तरीके से ये पूरा डिवीजन है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। तो अगर आपसे पूछे सबसे पहले गवर्नर जनरल कौन थे, तो वही पूछो कहाँ के। अगर बंगाल की बात हो रही है तो वॉरेन हेस्टिंग्स हैं, अगर इंडिया की बात हो रही है तो लॉर्ड विलियम बेंटिक है सती प्रथा वाले। और अगर गवर्नर जनरल कम वॉइस रॉय, फर्स्ट जो बंदा जो कि गवर्नर जनरल भी था और वॉइस रॉय भी था, उसकी बात हो रही है तो ये लॉर्ड कैनिंग थे। तो आप इनका ईयर्स भी याद रख सकते हो। रेगुलेटिंग एक्ट तो आपको पता ही है पहला 1773 में आया था, हमने डिटेल में डिस्कस किया था। उसके बाद हमने सती प्रथा वगैरह भी हमने सारा डिस्कस किया था। तो ये कब आया था? ये आपका आया था 1829 में, सो 1820s की बात होगी। अच्छा जी, उसके बाद आपका ये वाला कब हो रहा है? ये हो रहा है आपका 1858 में, आफ्टर जो आपकी म्यूटिनी है, फर्स्ट सिपाही म्यूटिनी जो है, या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, उसके बाद हो रहा है। तो तीनों की जो टाइम है वो डिफरेंट है, ये अलग टाइम पे है, ये अलग टाइम पे है, ये अलग टाइम पे है। ये रेगुलेटिंग एक्ट के टाइम पे है, ये आपके Government of India Act जो आपका 1833 था या फिर चार्टर एक्ट 1833 था उसके टाइम पे है, और ये Government of India Act 1858 के टाइम पे है।
सो आई होप आपको ये सारा का सारा क्लियर हो गया होगा और इसमें कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। एंड आई होप आपको ये सीरीज़ भी अच्छी लग रही है। अगर ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, आप चाहते हो कि सारे के सारे एक्ट्स हम कवर करें, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट ज़रूर करना नीचे वीडियो के। Thank you for watching. तो चलिए अब आखिर में देख लेते हैं कि हम आपको बार बार कहते हैं आपको Unacademy प्लस ज्वाइन करना चाहिए, तो क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्या रीजंस हैं जिसके लिए हम आपको कहते हैं कि Unacademy प्लस किसी ऑफलाइन कोचिंग से बेटर है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई Teachers के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार Teachers को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ Teachers लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग sessions मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गाँव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है Teachers के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे Unlimited Test Series मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके Unlimited Test Series रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल syllabus कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven.
तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.